सो डियर वंस, ये लास्ट Explanation है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से पढ़ें। Much that was much useless in ancient Indian culture has already perished. ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो भारतीय संस्कृति में जो शायद यूजलेस हो गई समय के साथ, चीज़ें वो गलत नहीं रही होंगी, समय के साथ चीज़ें यूजलेस हो जाती हैं। इससे पहले लैंडलाइन फ़ोन था, वो गलत नहीं था, लेकिन टाइम बदला, अब हम सेल फ़ोन का यूज़ कर रहे हैं। इस एग्जाम्पल से हम समझ लेंगे कि चीज़ें वक्त के साथ पुरानी हो जाती हैं और हम उन्हें पीछे छोड़ते हैं या हमें उन्हें छोड़ना ही पड़ता है। The extravagant and barbarous hecatombs of the Vedic age have long since been forgotten. जो वैदिक काल में हमने शायद बलि प्रथा पढ़ी थी, क्रूरता पढ़ी थी, बड़ा खून खराबे की कहानियाँ हम पढ़ते थे राक्षस देवताओं के बीच में वगैरह, ऐसे कुछ शायद राइटर कहना चाह रहे हैं, वो पुरानी बातें हो गई हैं। Though animal sacrifice continues in some sects, हाँ कई जगह पर अभी जानवरों की बलियाँ बलि दी जा रही हैं। Widows have long ceased to be burnt on their husbands pyres. अब विधवाएँ अपने पति की चिताओं पर नहीं जल रही हैं। राइटर यहाँ पर सती प्रथा के बारे में कह रहा है, ये बहुत पुरानी बात हो गई, मुझे शायद थोड़ा सा याद आ रहा है 86 और 7 में भारत में आखिरी सती हुई रूप कुंवर नाम की एक युवती विडो, शायद राजस्थान में कहीं, शायद आप सर्च कर सकते हैं इसे। तो तब से शायद ये बलि प्रथा, सॉरी, ये सती प्रथा खत्म हुई। Girls may not by law be married in childhood, बेटियों की शादी अब कम उम्र में नहीं होती है। थोड़ा बहुत अभी गांव में चल रहा है लेकिन उतना नहीं, पहले तो बहुत छोटे पे शादियां होती थी। तो बाल विवाह पर भी अंतर आया है, रोक लगी है। In buses and trains all over India, बसों में ट्रेन में सभी जगह ब्राह्मण्स रब शोल्डर्स, आज ब्राह्मण अपने कंधे से कंधा लगा रहे हैं with the lower caste, lowest caste, जो निम्न जाति के लोग हैं। ये राइटर कह रहा है विदाउट कॉन्शियसनेस, बिना सोचे, ऑफ ग्रेव पॉल्यूशन, बिना किसी प्रदूषण के। हम यहाँ पर ये समझ सकते हैं, यहाँ पर छुआछूत की बात हो रही है, अस्पृश्यता की बात हो रही है। ये भी अब धीरे-धीरे ख़त्म हुई है। मुझे लगता है इसके पीछे शिक्षा है। जैसे जैसे हम शिक्षित हो रहे हैं, हम इन पुरानी परंपराओं, पुरानी प्रथाओं को, पोंगापंथी सोच को पीछे छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, नया भारत बना रहे हैं। And the temples are open to all by law, अब सबके लिए मंदिर खुले हैं, पहले ऐसा नहीं था। अब यहाँ से प्यारे साथियों, ये चार लाइनों का सबसे इंपॉर्टेंट Explanation में से एक है इंटरमीडिएट का, प्लीज़ तैयार करिए। कास्ट is vanishing, जाति प्रथा अब खत्म हो रही है। The process begin long ago, ये प्रक्रिया बहुत पहले शुरू हुई थी। But its pace is now so rapid, अब इस जाति प्रथा समाप्त होने की गति इतनी तेज है, ये भी शिक्षा से ही हो रहा है। That the more objectionable features of caste, कि अब जो और भी आपत्तिजनक तत्व थे जाति प्रथा के, मे have disappeared, समाप्त हो जाएंगे विद इन अ जनरेशन और सो, एक या दो पीढ़ी में। राइटर ने ये बात फिफ्टीज में लिखी है, अब पचास साठ साल बाद देखें ये बहुत चेंज हुआ है। इंटरकास्ट मैरिजेज हमारे लिए बहुत आम दिखाई दे रही हैं, लगभग हर खानदान, परिवार, मोहल्लों में ऐसी शादियां हो रही हैं और इस पर अब आपत्तियां कम हुई हैं या पहले से के बराबर बिल्कुल नहीं ही हैं। The old family system is adapting, जो पुराना एक संयुक्त परिवार था उसने भी नया चोला पहना है। टू प्रेजेंट डे कंडीशन, नए परिवेश के अनुसार, बदलाव के अनुसार अब एकल परिवार है, न्यूक्लियर फैमिली है। आज बच्चों से पूछो तो परिवार में बताते हैं हमारे फैमिली में मम्मी पापा और हमारा भैया या दीदी, जबकि दादा दादी या ताऊ ताई ये परिवार के लोग अब गांव में हैं या दूसरे शहर में हैं, ये अब दूर हो गए हैं, लेकिन हैं वो फैमिली ही। इनफैक्ट वास्तव में the whole face of India is alerting, पूरे भारत का चेहरा लगातार बदल रहा है। But the cultural tradition continues, लेकिन हमारी जो संस्कृति है, सांस्कृतिक परंपरा है, वो निरंतर बनी हुई है। And it will never be lost, और ये कभी समाप्त नहीं होगी। सो, इसी के साथ इस हम Explanation को समझ चुके होंगे। एजुकेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल किया है पिछले सत्तर साठ सालों में, जब से लेसन, लेसन लिखा गया और पहले से भी। इसी वजह से जातिवाद, बाल विवाह, छुआछूत, ऊंच नीच, इस पर लगातार लगाम लगी है। देश आगे बढ़ता जा रहा है और इसी आशा के साथ कि आप सब लोग भी इन चीज़ों को पढ़कर देश को आगे ही बढ़ाएंगे। इस इंपॉर्टेंट लेसन का Explanation आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता ही है, और सब्सक्राइब तो आप कर चुके होंगे, नहीं किया है तो आज करिए, दिन बहुत अच्छा है, और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। So thank you very much for your support. Bye, take care about yourself, love you.